किसी न किसी तरह की समस्या, हम नहीं जानते की किस तरह की समस्या, वो आपके सिस्टम की मजबूती पर निर्भर करता है। अगर ये बहुत कमजोर है तो आप मर सकते हैं या आपको स्ट्रोक आ सकता है या बस आपकी नींद शांत हो सकती है या बुरे सपने आ सकते हैं या दिन के दौरान आप अजीब हरकते करेंगे हर रोज, हर रोज, हर रोज अगर आपका विस्तर उसी तरह लगा हुआ है तो आप मुसीबत को बुलावा दे रहे हैं आपको अपने सिर उत्तर की ओर क्यों नहीं रखना चाहिए मान लेते हैं आपको पता है कि पृत्वी में एक उत्तरी ध्रूव है और एक दक्षेनी ध्रूव है यानि ये चुम्बकी केंद्रे और आप ये भी जानते हैं कि धर्ती के पूरे भूखंड पूरे महाध्वीब धीरे धीरे उत्तर की ओर खिसक रहे हैं वो चल रहे हैं आप जानते हैं भूवी ग्यान से आप कम से कम ये तो जानते ही हैं कि सारे भूखंड खिसक रहे हैं हिमालय की परवत श्रेणिया कैसे बनी हिमालय परवत मानसरोवर आपको मानसरोवर में समुद्र की सीपिया मिलेंगी क्योंकि किसी वक्त वो समुद्र के लेवल पर थी आज ये 15,600 फुट की उचाई पर है तो ये जील वहाँ कैसे पहुँची? एक समय ये समुद्र के लेवल पर थी और आज वहाँ पहुँच गई है क्योंकि असल में पूरा भारती उप महाध्वीब सेंट्र लेशन प्लेट से टकरा रहा है और इसी वज़े से हिमालाय के पहाड अब भी उचे होते जा रहे है ये बस उठते जा रहे हैं एक टकराव के कारण आपने कारों का धेर लगना देखा है? बस वैसे ही है भारत भी टकरा रहा है भारत हर साल लगभग 1.2-3 सेंटिमीटर छोटा हो रहा है मुझे बिल्कुल सही आकड़ा नहीं पता लेकिन ये लगभग उस रेंज में है हर साल भारत 1.2-3 सेंटिमीटर का इलाका खो रहा है क्योंकि ये हिमालय श्रिंकला से टकरा रहा है और वहाँ पर धेर लग रहा है क्योंकि उत्तरी ध्रुव का चुम्बकी आकर्शन धीरे-धीरे सारे भूखंडों को ऊपर खींच रहा है तो इतना विशाल चुम्बकी आकर्शन जिससे महाद्वीप ऊपर खिसक रहे है उस तरह का चुम्बकी खिचाव लगातार पूरे गलोब में कायम है मान लीजे आपको थोड़ा से एनीमिया है अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपके लिए क्या प्रस्क्राइब करेंगे तो इसका मतलब यह आपके खून का एक महतुपूर्ण हिस्सा है तो अगर आपके शरीर में आयन तैर रहा है और मैं आपके सिर पर एक शक्तिशाली चुम्बक लगा दूँ तो हो सकता है कि धीरे धीरे खून उस दिशा में जाने लगे मान लिजे कि यह चुम्बक बहुती शक्तिशाली है तो यह खून को धीरे धीरे उपर खींचने लगेगा क्योंकि खून में आयरन मौजूद है आपके शरीर की सनरचना ऐसी है कि आपका दिल जो सर्कुलेशन सिस्टम का पंपिंग स्टेशन है वो तीन चौथाई उपर की ओर है न कि बीचो बीच चुकि गुरुत्वाकर्शन की उल्टे दिशा में पंप करना मुश्किल है और गुरुत्वाकर्शन की दिशा में पंप करना आसान है तो यह यहाँ है आम तोर पर जो भी खून की नसे नीचे की ओर जा रही है, वो मोटी हैं और जो नसे उपर की ओर आ रही है, वो काफी पतली हैं यहां तक पहुँचते पहुँचते, वो लगभग बाल की तरह पतली हो जाती है इतनी बारीक कि आपके मस्तिष्क का सर्कूलेशन सिस्टम ऐसा है कि अगर उसमें एक भी बून ज्यादा चली गई, तो ब्रेन हैम्रेज हो जाएगा लोगों को स्ट्रोक हो जाता है, तो अभी आप इस तरह हैं अब आप ऐसे हो गएं, पहले ही सिस्टम में थोड़ा सा असन तुलन है क्योंकि दिल गुरुत्वाकर्शन के प्रतिरोध को ध्यान में रखकर पंप कर रहा था अब अचानक गुरुत्वाकर्शन का प्रतिरोध नहीं रहा, आप इस तरह हो गएं और अब आप अपना सिर उत्तर की ओर कर लेते हैं धीरे-धीरे खून आपके मस्तिश की ओर खिंचता है तो एक चीज जो आपके साथ हो सकती है, वो ये कि आपको अच्छी नीन ना आए अगर आप अपना सर उत्तर की तरफ करके सोते हैं, तो आपकी नींद खराब हो सकती है हर किस्म के सपने आ सकते हैं अगर आपके उम्र ज्यादा है, तो हो सकता है कि आपको स्ट्रोक हो जाए या आप नींद में मर सकते हैं, ऐसा बिलकुल संभव है ऐसा नहीं है कि आप एक दिन सोए तो आप मर जाएंगे हर रोज, हर रोज, हर रोज अगर आपका विस्तर उसी तरह लगा हुआ है कि आप अपना सिर उत्तर की ओर रखते हैं तो आप मुसीबत को बुलावा दे रहे हैं किसी ने किसी तरह की समस्या हम नहीं जानते कि किस तरह की समस्या वो आपके सिस्टम की मजबूती पर निर्भर करता है अगर ये बहुत कमजोर है तो आप मर सकते हैं या आपको स्ट्रोक आ सकता है या बस आपकी नींद शांत हो सकती है या बुरे सपने आ सकते हैं या दिन के दोरान आप अजीब हरकते करेंगे तो तमाम चीजें होंगी क्योंकि मस्तेश्क में अधिक सर्कुलेशन हो रहा है जब इसे नहीं होना चाहिए सिर्फ इसलिए क्योंकि सोते समय आपने अपना सिर उत्तर की ओर रखा तो अगर आप दक्षणी अमेरिका जाते हैं तो आपको अपना सिर दक्षण की ओर नहीं करना चाहिए अगर आप ऑस्ट्रेलिया जाते हैं तो आपको अपना सिर दक्षण की ओर नहीं करना चाहिए वहाँ पर आप सिर उत्तर की दिशा में रख सकते हैं उत्तरी गोलार्ध में आप अपना सिर उत्तर की और मत कीजिए। आप एक सुई की तरह गोल घूम सकते हैं। पूर्व सबसे अच्छा है। उत्तर पूर्व ठीक है। पश्चिम भी ठीक है। दक्षन कोई और चारा नहो तो उत्तर में बिल्कुल नहीं। उत्तर पूर्व सकते हैं।